Hey what's up guys, welcome back once again So दोस्तों आची कहानी जो एक स्प्लीन करने जा रहे हैं उसका नाम है दन नौर्थ तो कहानी की शुरुआत होती है नौर्थ फेस नाम की एक माउंटीन से जो की स्विजर लैंड में मौझूद है जहां पे दो क्लाइमबर काल और रॉय गए थे लेकिन उनका दो दिनों से कोई भी आता पता नहीं है इसलिए उन्हें धूलने के लिए एक प्लेन को भी भीजा गया था और वो भी कहीं नहीं मिले जिसके बाद उस माउंटीन को वाल आफ देद खोशित कर दिया जाता है क्योंकि उस हासे के बाद सरकान ने उस जगाँ पर चड़ना बैन कर दिया पर वो कहते है ना कि जिस चीज़ को मना किया जाए उसे ये करने में असली मज़ा आता है बहुत से लोग उसके बाद भी नॉर्थ फेस पे क्लाइम करना चाहते थे लेकिन सफल नहीं हुए कुछ रिपोर्टर का तो ये भी मानना है कि जो भी उस माउंटीन के टॉप पर जाएगा उसे वो अलम्पिक की तरफ से गोल्ड मेंडल मिलेगा मगर इस बात पर कितनी सच्चा ही है ये आज तक किसी को पता नहीं चल सका है और नहीं कभी कोई स्टॉप तक पहुच पाया है वेल सीन शिफ्ट होता है 1986 बर्लिन के एक निउस्पेपर हेड़कॉर्टर से जहांपे क्लाइमबर्स के उपर मीटिंग हो रही है ये लोग चाहते हैं कि कोई क्लाइमबर नौर्थ फीस पर चड़े जिसी कि उनको निउस्पेपर को फायदा हो क्योंकि वो पहले होंगे जो इस मुवमेंट को लाइव कवर करेंगे पर आखिर कौन है वो बंदा तभी एक आदमी टूनी और आइंडी का नाम आगे रखता है लेकिन उसकी बात पर कोई यकीन नहीं करता इसलिए वो चुब हो जाती है तब सारे लोग डिसाइड करते हैं कि वो टूनी और आइंडी को ही भीजेंगे नौर्थ फीस पर चलने के लिए अगर वो मान गए तो इसे हमारा बहुत फायदा होगा उस देर बाद क्लियर को उसके बॉस बुलाते हैं और उससे कहते हैं कि मैं तुम पर यकीन करता हूँ इसलिए ये लोग कुछ पैसे रखो और जाकर उन दोनों को नौट फेस पर चलने के लिए मना लो अगर वो मान गए तो तुमारा प्रमोशन तैय है वहीं दूसी तरफ हम टूनी और एंडी को देखते हैं जो क्लाइम्बिंग कर रहे थे लेगिन उसी चक्कर में उन्हें आर्मी कैम पहुशने में लेट हो जाता है जिसकी वज़े से उन्हें सजा भी मिलती है और वो भी टौलेट साफ करने की अब यहां किसी को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं है कि ये दोनों आगे जाकर कुछ ऐसा करने वाले हैं जिससे दुनिया हमेशा याद रखेगी काम पूरा करने के बाद वो दोनों घर पहुशते हैं तो वहां उन्हें कलेर दिखती है जिससे देखकर रैंडी बहुत खुश होता है क्योंकि वो उसकी बच्पन की दोस्ती लेकिन वही टोनी अपनी खुशी बाहर नहीं लाता इसकी ये वज़ा थी कि सालों पहले कलेर और टोनी एक दूसरे से प्यार करते थे लेकिन काम के सलसले में कलेर को शहर जाना पड़ा जिसके बाद उनके बीच जो भी था सब कुछ खतम हो गया पर यहां वो उसका अपना गाउं में अच्छे से स्वागत करता है अब रात होने पे दीनों पार्टी करने जाते हैं जहां पर कलेर उन्हें सब कुछ बताती है कि आखिर उसे यहां किसले भीजा गया है पर टोनी साफ साफ मना कर देता है क्योंकि वो कलेर और रॉय को बहुत अच्छे से जानता है और उनके साथ क्या हो सकता है इस क्लाइमिंग में यह भी जानता है उसका यह कहना था कि वो अभी पूरी तरह से तयार नहीं है इस खतनाग चुलाई करने के लिए और इसी लिए वो कलेर को साफ साफ मना कर देता है जिसके बाद उन दोनों में बहुत बहुत भी होती है क्योंकि उसका ना कहने से क्लेर का प्रोमोशन रुख जाएगा लेगिन टोनी कहता है कि तुम्हें बस हमेशा खुद की फिकर रहती है अगर हमें कुछ हो गया तो क्या तुम इसकी जिमेदारी लोगी बलब वो वापस बली ना जाती है और वो दोनों अपने काम में लग जाते हैं क्लेर का बॉस कहता है कि मुझे पता है कि उन्होंने मना कर दिया पर मैंने दो ऑस्ट्रिलियन क्लाइमबर इसमित और जॉन को इस काम के लिए राजी कर लिया है वो चाते तो हैं ये करना लेकिन बहुत सी चीजें उन्हें ऐसा करने से रोक रही है एक राट टोनी बहुत सोचता है और आखिरकार वो इस वैसले पर आता है कि उन्हें ये करना ही है और ये करने से वो बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं कम से कम इस गरीबी से तो उन्हें फुर्सत मिल सकेगी लेगिन वहा जाने के लिए उन्हें आर्मी से कुछ दिनों की च्चुटी लेनी पड़ेगी वो अपने senior को बहुत मनाने की कोशिश करते हैं इन्होंने चुट्टी नहीं मिलती इसलिए वो अपनी उस जॉब को ही छोड़ देते हैं और फिर उस क्लाइमिंग की तयारी में लग जाते हैं उन्होंने अपना सारा समान पैक कर लिया था लेकिन दोने के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो ट्रेन से जा पाते इसलिए वो डि एंडी जैसे गरीब लोगों को देखकर लुफ्त उठाने आ रहे थे इन लोगों को इस बात की कोई फिकर नहीं है कि अगर वो मारे गए तो क्या होगा अब इनको बस इंटेटेन्मिंट चाहिए था इसके बाद क्लियर और इसका बॉस दोनों से उसलिए लैंड पहुच ज की हैं जिनमें स्मित और जॉन भी मौझूद थे जिनने क्लियर के बॉस ओलिव ने यहां पर बलाया था कुछ समय वहां बिताने के बाद उन दोनों उस जगां को एक्सप्लोर करने लग जाते हैं ताकि उन्हें पता चल सके कि आकर कैसे कैसे उपर जाना है जब ओलिव और क जाता है जो उसे देखकर वो थोला शौक में होती है कि उन्होंने तो मना कर दिया था तो यहां कैसे आ गए उसे यह सब पूछने का समय नहीं मिलता क्योंकि उससे पहले यह ओलिव उन दोनों को डिनर के लिए इन्वाइट कर देता है जिसके बाद सारे लोग रात में मिलत पातना करती है विर सब साथ में डिनर करते हैं अब अगली रात जब सारे अमीर लोग होटल में अराम कर रहे थे तब ही बाहर तेज बारिश होना शुरू हो जाती है जिसमें आंडी और टूनी का कैम उड़ते उड़ते बचता है और हमें यहां पर अमीरी और गरीबी का फ बहुत जाता है जहां पे क्लियर ठहरी हुई थी उसके रूम में जाकर उसे एक डाइरी देती हुए कहता है कि इसे तुम अपने पास रख लो कहती है कि क्यूं तुम तो जहां पर जाते हो क्लाइमिंग कर नहीं इसे अपने साथ लेकर जाते हो तो आज तुम ये डाइरी उपसूरत पल दर्ज है इन्हे सम्हाल कर रखना क्लियर उसे वादा करती है कि वो इसे सम्हाल कर रखेगी ताकि जब वो वापस आए तो उसे उसकी कीमती चीज वापस मिले जैसे वो उसे दे कर जा रहा है जिसके बाद वो दोनों अपने पुराने गिले शिक्वे भुला कर एक दूसरे से गले लगते हैं अब कैम्प में वापस आकर एंडी टोनी से कहता है कि हमें आज ही क्लाइंबिंग शुरू कर देनी चाहिए क्योंकि मौसम साफ है कल सुबा तक हम थोड़ी उचाई पर पहुच जाएंगे तो दोनों अपना समान रेडी करते हैं और निकल जाते नौर्थ फेस के टॉप पर पहुचने के लिए लेकिन उन्हें जाते हुए समित और जॉन भी देख लेते हैं तो वो भी उनके पीछी-पीछे चड़ाई शुरू कर देते हैं धीरी-धीरे सूरज निकलाता है लेकिन तभी एंडी से एक पत्थर तूर जाता है जो जाकर न वोनी उनसे लाग गुना अच्छे क्लाइमबर है इसलिए अगर वो उनके पीछी-पीछी क्लाइम करते रहे तो वो उपर तक बहुच सकते हैं इसलिए वो बस उनका पीछा करते हुए आगे बढ़ते रहते हैं उदर होटेल में सबको पता चल जाता है कि दो टीम ने जाता है जहां पर टूनी अपना हुनर दिखाता है वो एक रस्ती की मदद से दूसरी साइट छलांग मार कर चला जाता है लेकिन जब बारी जॉन और स्मित के आती है तो उन्हीं ये करने में बहुत दिक्कत होती है पर वो भी जैसे तैसे ये कर ही लेते हैं कुछ समय के बा से चढ़ना शुरू करते हैं लेकिन यहां समित के सर पर जो चोट लगी थी वो बढ़ रही थी इसलिए जॉन कहता है कि उससे नीचे जाकर आराम करना चाहिए लेकिन वो उल्टा उसी पर चिलाना शुरू कर दिता और कहता है कि नीचे जाकर उन्हें कुछ हासिल नहीं है इन लोगों को दोस्तों 11 घंटे बीच चुके हैं क्लाइंबिंग करती हुए और अब ये 31 सो फीट की उचाई पर है लेकिन अभी भी सफर बहुत ही लंबा है पर कुछ समय के बाद इनका सामना होता है बर फीले तुफान से जिससे की ठंड और जादा बढ़ जाती है और स्लीपर बैग में बंद कर देते हैं और नीचे फेक देते हैं तकि उनके परिवार वाले उन्हें आखरी बार देख सकें जिसके बाद ये लोग फिर से क्लाइमिंग करना शुरू करते हैं लेकिन तभी जॉन का पैर स्लिप हो जाता और जाकर वो एक पत्थर से ठकरा जाता जिसे कि उसकी पैर की हेड़ी टूर जाती है और ऐसी हालत में उसे क्लाइम कर पाना बहुत ही जादा मुश्किल था इसलिए आइंडी कहता है कि हमें इससे नीचे लेकर जाना चाहिए ये ऐसे तो चड़ नहीं सकता है और तुम और टोनी उपर चड़ते रहो पर वो मना कर कर देते हैं और उसकी रसी अपने शरीर से जोड लेते हैं ताकि वो नीची ना गिरे तो आप समझ सकते हैं कितना भार ये लेकर उपर चड़ रहे हैं दिनों फिर से दोबारा क्लाइम करना शुरू करते हैं लेकिन फिर से इनके सामने मुश्किल आना शुरू हो जाती है औ इसलिए वो और उपर चड़ना शुरू करते हैं लेकिन तभी एक रसी छूट जाती है क्योंकि पत्थर अब बर्फ के वज़े से फिसलने लगा था और उसी रसी को बचाने की चकर में टूनी का एक हाथ का गलवस भी नीचे गिर जाता है और अब ठंड के वज़े से उसका हाथ धीरी धीरे जमने लग गया था वही तूफान भी अब बढ़ने लगा था जिससे सामने देख पाना मुश्किल हो रहा था इसलिए चारों डिसाइड करते हैं कि वो लोग एक जगाए कठा होकर बैट जाएंगे और सोईंगे नहीं क्योंकि अगर उन्हें नहीं नहीं तो वो जम कर मारे जाएंगे इसलिए उस राज सभी जागते रहते हैं और 20 जुलाई की सुभा एरिया में खबर फैल जाती है कि तूफान अब और तीज होने जा रहा है इसलिए जो भी रिपोर्टर होटल में ठहरे हुए हैं उन्हें अपने अपने क्लाइमबर्स की फिकर हो रही थी पर वहीं ओलिव वो पत्थर दिल का इंसान था वो कहता है कि कोई नहीं उनका यही काम है इसलिए वो बहतर होगा कि उन्हें ये काम करने दो लेकिन क्लियर को अब टोनी की फिकर होने लगी थी वो उसे ऐसे मनने तो नहीं दे सक इसलिए वो बिना किसी को बताए उस टूरिस्ट व्यूपॉइंट पर चली जाती है और वहां से टूनी टूनी पुकाने लगती है लेकिन कोई जवाब नहीं आता और तभी वहां के टेकर आता है जो उसे अंदर चलने को कहता है क्योंकि एतने तूफान में उन तक आवास बहुश पाना बहुत मुश्किल है पर क्लियर कहती है कि वो लोग यहीं पर है मुझे पता है और वो कहते हैं न दोस्तों कि उपर वाला बहादुरों की आवास ज़रूर सुनता है टोनी को क्लियर की आवास सुनाई दे दीती है और साथ में उसकी टॉर्च लाइट भी दिख जाती है जिसके बाद वो भी उसे आवास लगाता है जिससे उसे पता चल जाता है कि वो ज़्यादा दूर नहीं है बैंडी कहता है कि हमें किसी तरह से विव पॉइंट तक जाना होगा वना हम यहीं जम जाएंगे इस समय उपर क्लाइम करवाना खत्रे से खाली नहीं है लेकिन टोनी कहता है कि मेरा एक हाज जम चुका है मैं कैसे वहाँ तक जाओ तबैंडी उसे एक सचे दोस की तरह उसे होसला बढ़ाता और उसे आगे चलने की हिम्मत देता है क्योंकि वो उसके बिना अधूरा है जिसके बार टोनी बताता है कि उन्हें उस पहार तक जाना है जो दूसरी तरफ है लेकिन वहाँ तक पहुशने के लिए उन्हें एक्स्ट्रा रस्ती की जरुत होगी जोब उनके पास नहीं बची है पर टोनी एक हिम्मत वाला बंदा था वो उसी रस्ती में दूसरी तरफ जाने की कोशिश करता है ताकि अपने साथियों के लिए आगे का रास्ता बना सके लेकिन बर्फ और बढ़ती जा रही जिस वज़े से तापमान और गिरता जा रहा था पर टोनी कहता है कि हम एक जगां ज़्यादा देर तक रुख नहीं सकते हैं इसलिए अब हमें उपर जाकर फिर से उस वीव पॉइंट तक जाना होगा इसके अलाब हमरे पास कोई आप्शन नहीं है उदर होटल में सब को खबर मिल जाती है कि वो चारों क्लाइमबर्स जादा देर तक जिन्दा नहीं रह पाएंगे सब को ये सुनकर बहुत बुरा लगता है लेकिन यहां ओलिव के दिमाग में अभी भी पैसा आ रहा था वो भागते वे उसी व्यूपॉइंट पर आता है और क्लेर से गयता है कि तुम्हारे पास इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा जाओ और उन लोगों की फोटोस क्लिक करो लेकिन वो मना कर देती है और कहती है कि वो यहां पर उन लोगों की फोटोस नहीं बलकि उनकी जान बचाने के लिए आई है दोस्तों एक 20 घंटे बीच चुके थे और इन लोगों को मौत से लड़ते लड़ते लेगिन तभी एक हासा हो जाता और ये हासा सब कुछ बदल देता है उपर से बहुत सारा बर्फिन की रसी पे गिरने लगता है जिसे इसमें जाकर एक हुक से टकरा जाता है और उसकी वही मौत हो जाती है दूसरी ओर जॉन जिसकी रसी टूर जाती है और वो सीधा नीचे खाई में गिर जाता है पर आंडी अभी भी जिन्दा था लेकिन उसकी रसी भी अब छूटने वाली थी जिसे टूरी ने पकड़ रखा था वो से कहता है कि भाई उपर आजाओ जल्दी रसी चूटने वाली है लेकिन वो कहता है कि अब शायद तुम्हें खुद अकेले ही इतिहास लिखना होगा आंडी दोस्तों अपनी रसी काटने लगता और उसे ऐसा करता देख टूनी उस पर बहुत चिलाता और कहता है और कहता है कि जल्दी से उपर आ जाओ पर ये बात दोनों को अच्छे से पता थी कि वो रसी बस एक ही आदमी का भार समाल सकती है इसलिए आंडी रसी को काट देता और सीधा नीचे खाई में गर जाता है उसने बस ये टूनी के लिए किया था ताकि वो जिन्दा रह सके अब अपने सामने उसे मरते हुआ देख टूनी भी रोने लगता और वो पूरी तरह से टूट चुका था और 30-40 चिलाने लगता है जिससे क्लियर भी सुन लेती है और वो समझ जाती है कि जरूर कुछ हुआ है अब यहां उसे भी पता चल चुका था कि ऐसे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा उसे नीचे जाना लोग यहां से जा चुके जिन लोगों ने इन चार उपर पूरी लगाई थी लेकिन एक क्लाइमिंग की टीम अभी भी यहां मौजूद थी जिसके सामने क्लियर टोनी की जान की भीग मांगती है और गड़ गड़ाते हुए उसे मदद मांगती है अब वो लोग भी क्लाइमर् इसलिए वो मान जाते हैं और फॉरण उसी स्पोर्ट पे पहुँचते हैं उदर टोनी अभी भी खुद को उस व्यूपॉइंट पर ले जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन अब उसे देख के साफ साफ पता चल रहा था कि उसके अंदर अब ताकत खतम हो चुकी है पर तब तक हम देखते हैं कि वो तीन लोग की क्लाइबिंग टीम स्पोर्ट पर पहुच जाती है लेकिन उनके लिए उपर चलपाना इतना असान नहीं था इसलिए वो क्लेर से कहते हैं कि कैसी भी करके ये रात निकल जाए हम लोग कल सुबा जाकर टोनी को ले आएंगे लेकिन क्ल कि यह कोई बात पता है कि कल तक शाय टोनी जिन्दा ना बच पाए इसलिए वो दास होकर बालकनी से बाहर एक कोनी पर जाकर बैट जाती है और पूरी राट टोनी टोनी पुकारती रहती है ताकि उसे यह आसास होता रहे कि वो अकेला नहीं है फाइनली सूरज निकलता है जिसका बात टीम फिर से उपर चलना शुरू करती है और एक जगाँ पर रुक कर वो टोनी को आवास लगाती है कि अब हम इससे आगे नहीं जा सकते इसलिए तुम अपनी रसी नीचे फेक दो ताकि हम उसे पकड़ कर उपर आ सके वेल दोस्तों यहाँ पर टोनी की हालत को देखकर इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि उस जगाँ पर कितनी जादा ठंड पर रही है क्योंकि टोनी का पूरा चेहरा जंग चुका था उसके हाथ पैरों ने काम करना बंद कर दिया था लेकिन वो फिर भी अपने मूँ से अपनी रसी को खूलता है लेकि उस रसी को दम हो जाती है और वो बालकनी के उपर ही लटका रहता है तो क्लियर उपर चलती है और उसके करीब जाकर कहती है कि देखो टोनी इधर आओ देखो मैं तुम्हारे लिए यहां तक आ गई हूँ उठ जाओ चलो मेरे साथ चलो हमें एक साथ भी तो रहना है ना इस रसी को पक आता कि डाड़ी देते वक्त जो बात उसने कही थी वो कुछ इस तरह से सच हो जाएगी अब दोस्तों यहां पर ओलीव क्लियर को वापस जर्मन जाने को कहता है पर इतना सब कुछ होने के बाद उससे समझा गया था कि अगर वो उस दिन टूनी और एंडी के पास ना जाती और ना ही उन्हें इस पहाल के बारे में बताती तो शायद आज वो दोनों जिन्दा रहते अब ये सारी बाते चोल कर उसने औलिव की जौब छोल दी और एक फोटाग्रफर बन गई है जिसमें वो खुद की पसंद की फोटोस खीशती है और आज वो खुल कर जी रही है उस वीडियो पर एम करते हैं 350 कॉमेंट का जिसके साथ ये कहानी एक खतम हो जाती है तो आपको ये कहानी कैसे लगए नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएगा मलते हैं आप से लिए मैं थाएंगी सो मुच वाशिंग पीस आउओ